nios बोर्ड के द्वारा अप्रैल एग्जामिनेशन 2024 के लिए जो प्रैक्टिकल की डेट शीट है फाइनली इसको डिक्लेयर कर दी गई है और ये बहुत बड़ी गुड न्यूज है क्योंकि ये कंफर्म डेट शीट है। प्रैक्टिकल के एग्जाम्स आपके कब से स्टार्ट होने वाले हैं nios बोर्ड के द्वारा यह बता दिया गया है। इस वीडियो के अंदर यही डेट आपको बताऊंगा मैं और प्रैक्टिकल फाइल आपको कब और कैसे जाके सबमिट करवाना है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सारी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में आपको मैं देने वाला हूं ताकि आप अपने प्रैक्टिकल एग्जाम्स के अंदर फुल टू फुल मार्क्स लेकर आ सको। मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। यह प्रैक्टिकल की डेट शीट है, थ्योरी एग्जाम्स की डेट शीट अभी नहीं आई है, ये कुछ समय बाद आएगा। अभी जस्ट प्रैक्टिकल की डेट शीट आई है। अगर आपके पास प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है तो आपको भी प्रैक्टिकल के एग्जाम्स देने होंगे। प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए जो टेंटेटिव डेट शीट थी, मैंने आपको पहले ही बताया था, प्रैक्टिकल एग्जाम्स आपके 16 मार्च से स्टार्ट हुआ करते थे, बट इस बार 11 मार्च से स्टार्ट किया जा रहा है। क्या पहले किया जा रहा है ताकि पहले आपका प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी हो जाए, उसके बाद थ्योरी एग्जाम्स भी हो जाए, क्योंकि इस साल आपकी इलेक्शन भी है, ये सब कुछ पहले ही कर लिया जाएगा। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है ये 11 मार्च से स्टार्ट होने वाला है और ये इन डेट्स के बीच में होंगे। कई सारे स्टूडेंट्स इस बात को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें किस डेट पे जाना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 11 मार्च से लेकर 14 मार्च के बीच में Class 12th के और Class 10th के इन सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल के एग्जाम्स होने वाले हैं। अगर इनमें से कोई सा भी सब्जेक्ट आपके पास है तो आपको किस दिन जाना होगा सेंटर पे? क्या 11 से लेकर 14 के बीच में आप कभी भी जा सकते हो या आपको एक डेट दी जाती है? तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिकल एग्जाम्स के ठीक एक दिन पहले जाकर आपको अपने सेंटर पे पता करना है। अभी आपका सेंटर कहां पे होगा, आपको एक हॉल टिकट दी जाएगी जो कि 11 मार्च के एक दो दिन पहले दे दी जाती है और उसी हॉल टिकट पे आपका प्रैक्टिकल एग्जाम का सेंटर लिखा होता है। वहीं पे जाके आपको पता करना होता है कि आपको किस दिन आना है। अब वो सेंटर वाले आपको 11 से लेकर 14 मार्च के बीच में कभी बुला लेंगे। ऐसा नहीं कि आप अपनी मर्जी से कभी बीच में जाओ, क्योंकि आप अपनी मर्जी से जाओगे और सेंटर वाले बोलेंगे भाई हमने तो एक दिन पहले ही ले लिया, कहीं आपका प्रैक्टिकल एग्जाम्स रह ना जाए, क्योंकि हर बार ऐसे केसेस आते हैं फिर स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं। और आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना, आपको एक दिन पहले जाके कंफर्म कर लेना है। एंड इसके बाद 15 मार्च से लेकर 18 मार्च के बीच में Class 12th के इन सब्जेक्ट्स के और Class 10th के इन सब्जेक्ट्स के प्रैक्टिकल एग्जाम्स होने वाले हैं। और ये रहा 19 से लेकर 22 मार्च के बीच में। तो आपको बता दिया गया है कि किन डेट्स के बीच में कौन से सब्जेक्ट्स का प्रैक्टिकल एग्जाम्स होगा, आप इसमें देख सकते हो। इस डेट शीट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप इसको डाउनलोड करके डेट्स को अच्छे से देख लीजिए और उसी डेट पे आपको जाना है। प्रैक्टिकल का हॉल टिकट 7 या 8 मार्च को आ जाएगा, तो उसके बाद आपको प्रैक्टिकल एग्जाम देने जाना होगा। बाकी प्रैक्टिकल एग्जाम्स के रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी आप सभी को बता रखा है अपने इन वीडियोस के अंदर, आप इन वीडियोस को भी देख के समझ सकते हो कि इसका पूरा प्रोसीजर क्या है। आखिर आपको प्रैक्टिकल फाइल कैसे और कहां से देखकर बनाना है तो मैं पूरा प्रोसीजर समझा रहा हूं, आप बिल्कुल सही से समझना। सबसे पहले आपको स्टेशनरी के शॉप पे जानी है और वहां से एक प्रैक्टिकल फाइल आपको परचेस कर लेना है और इस प्रैक्टिकल फाइल के अंदर लिखने के लिए nios बोर्ड के द्वारा आपको एक लैब मैनुअल दिया गया है। इस लैब मैनुअल को आपको गूगल से या एनएच बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप कोर्स मटेरियल में जाओगे, अपने सब्जेक्ट्स के लिंक पे क्लिक करोगे, आप ऊपर की ओर आपको लैब मैनुअल दिख जाएगा, आपको उसको डाउनलोड कर लेना है और उसमें से कोई सा भी 10 एक्सपेरिमेंट के 10 प्रैक्टिकल्स आपको लिख देना है। जो भी प्रैक्टिकल फाइल के अंदर आप लिखोगे वो सब कुछ आपके लैब मैनुअल में से ही होना चाहिए। जियोग्राफी के अंदर कम होता है इसलिए आपको 3 ही लिखना होगा, बाकी सभी सब्जेक्ट्स के अंदर आपको मिनिमम 10 लिखना है। लेकिन जो एनएच बोर्ड के द्वारा प्रैक्टिकल का जो लैब मैनुअल दिया जाता है ये अनसॉल्व होता है। इसके अंदर fill in the blanks, match the following हो गए, ऑब्जर्वेशन हो गए, ये सभी फिल नहीं होते। इन सभी को आपको खुद फिल करना होता है, तभी आपको प्रैक्टिकल के अंदर मार्क्स मिलेगा। इसलिए एनएच बोर्ड के जो एक्सपर्ट टीचर्स है उनके द्वारा प्रैक्टिकल फाइल की लैब मैनुअल को सॉल्व कर दिया गया है, चाहे Class 10th का हो या 12th का हो। तो प्रैक्टिकल फाइल की जो सॉल्व पीडीएफ है इसको डाउनलोड करने की लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। अब डाउनलोड करके एज इट इज सेम उसमें से उतार दीजिए, आपको कुछ और नहीं करना होगा। एंड अगर आप चाहते हो कि एनएच बोर्ड के एक्सपर्ट टीचर्स बना बनाया प्रैक्टिकल फाइल आपके घर तक पहुंचा दे, तो आप hand written practical file order कर सकते हो। क्योंकि प्रैक्टिकल फाइल को बनाने का जो फॉर्मेट होता है वो कुछ इस तरीके का होता है। सबसे पहले आपको एम लिखना होता है, यानी कि जो आपका एक्सपेरिमेंट है इस एक्सपेरिमेंट का क्या मकसद है, फिर objective, material required, experiment, procedure, calculation, tables, fill in the blanks, observation and precautions, ये सभी चीजें आपके प्रैक्टिकल फाइल के अंदर होनी चाहिए। जो पिक्चर्स वगैरह है आपको इनको ड्रॉ करना होगा। जो पिक्चर्स आप ड्रॉ नहीं कर सकते उनको प्रिंट करवा के पेस्ट करवा सकते हो, लेकिन कोशिश ये करना जो ऑब्जर्वेशन या जो टेबल्स दिए गए हैं ये बिल्कुल भी गलत ना हो, क्योंकि टीचर्स आपके मार्क्स काट लेंगे। इसलिए जो एक्सपर्ट टीचर्स के द्वारा सोल्ड पीडीएफ दिए गए हैं, जो हैंड रिटन फाइल बनाए गए हैं, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। अगर आप अभी ऑर्डर करते हो तो बहुत अच्छे तरीके से बनाकर एनवेलप में पैक कर कर आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। जैसे ही आपका प्रैक्टिकल फाइल बन जाता है तो आपको प्रैक्टिकल फाइल को सही से रखना है। आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्स के दिन जो हॉल टिकट में सेंटर दिया गया है उसी सेंटर पर जाना है। प्रैक्टिकल एग्जाम की टाइमिंग होती है 10 बजे से लेकर दोपहर के 12 बजे तक। अब सेंटर पर जाके एक दिन पहले पता कर लेना वो आपको किस दिन बुला रहे हैं, क्योंकि सभी सेंटर वाले अपने अकॉर्डिंग किसी भी डेट और किसी भी टाइम पे बुला लेते हैं। अब हम ये बात करते हैं प्रैक्टिकल एग्जाम्स के दिन क्या होगा। प्रैक्टिकल एग्जाम्स के दिन सबसे पहले जो आप प्रैक्टिकल फाइल बनाकर लेकर जाओगे, यह प्रैक्टिकल फाइल टीचर्स आपसे सबमिट कर लेंगे और उसके बाद दो एक्टिविटीज करवाई जाएगी। सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा, यानी कि आपको आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई से भी 4 क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिसमें से 2 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होंगे और उन क्वेश्चंस के आपको मार्क्स मिलते हैं। इसके बाद होता है वाइवा। वाइवा में क्या होता है, जो आपने प्रैक्टिकल फाइल सबमिट करवाया है टीचर उन्हीं में से कुछ बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं, उसमें लिखना नहीं होता, आपको ओरली उनका आंसर देना होता है। वाइवा के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन है, जैसे फिजिक्स के अंदर ये क्वेश्चन पूछ लेंगे, केमिस्ट्री में ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, पेंटिंग में कुछ ऐसे पूछ लेते हैं, डेटा एंट्री में ये देख सकते हो आप। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन होते हैं, बहुत बेसिक क्वेश्चन ये होते हैं।
आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपको आंसर आता है तो जवाब दीजिए, नहीं आता तो मना कर दीजिए। टीचर्स को ये दिख जाता है कि आपने प्रैक्टिकल फाइल को बनाने में कितनी मेहनत की है। तो प्रैक्टिकल एग्जाम्स में पास होने के लिए आप सोल्ड पीडीएफ ले सकते हो, जिसमें आपको खुद लिखना होगा, या हैंड रिटन पीडीएफ लोगे तो हमारी टीम खुद बनाकर आपके घर पे डिलीवर करवा देगी। आपको कुछ भी नहीं करना होगा, बस एग्जाम्स के दिन आपको प्रैक्टिकल फाइल लेकर जाना है। बाकी मैंने आपको वाइवा के क्वेश्चन दिए हैं जिसमें सब जस्ट आइडिया ले सकते हो कि अच्छा ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको बस ये याद रहे कि क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, आप उसको आंसर देना। बाकी प्रैक्टिकल फाइल को बनाकर जल्दी से प्रिपेयर कर लीजिए ताकि आगे आप थ्योरी एग्जाम्स के ऊपर फोकस करो। इन सब के ऊपर आप अभी टाइम देकर इसको खत्म कर दो। अभी स्पेशल क्लास चल रही है थ्योरी एग्जाम्स के रिगार्डिंग, जिसमें मैं आपको खुद बता रहा हूँ थ्योरी एग्जाम्स में कैसे लिख कर आना है, क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। स्पेशल क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप बूस्टर या प्रीमियम किसी बैच में ज्वाइन कर सकते हो। बूस्टर में रिकॉर्डेड क्लास होती है और प्रीमियम में आपको मैं लाइव क्लास देता हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, गारंटेड पास हो गए, इससे गारंटी मैं देता हूँ। कैसी लगी आपको ये वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। नोट्स, टीएमए, प्रैक्टिकल, इन सब के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको डाउनलोड करके इस वीडियो को सभी जगह शेयर करना। अपना सपोर्ट और प्यार बनाए रखना। मैं आपकी खुशियों के लिए ऐसे ही काम करता रहूंगा। जय हिंद, जय भारत।